हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है ईएफएल लर्निंग के नए वीडियो में। IRFC share के बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, बिजनेस के बारे में बात करेंगे, इसका जो इंपॉर्टेंस है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज में उसको समझेंगे, शेयर प्राइस के बारे में बात करेंगे, क्या क्रेडिट रेटिंग है बहुत जरूरी है क्योंकि ये भी एक तरीके से एनबीएफसी ही है, इसके बारे में समझना और बिजनेस में क्या चल रहा है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं, इनका पैसा कहाँ से आता है, बिजनेस मॉडल क्या है दोस्तों। तो सबसे पहला जो चीज जो मेरा जो ऑब्जर्वेशन है वो है प्रिडिक्टेबल बिजनेस मॉडल है। क्यों? देखिए, आईआरएफसी एक एनबीएफसी है और वो पब्लिक से, जैसे टैक्सेबल बॉन्ड्स हैं, टैक्स फ्री बॉन्ड्स हैं, वहां से वो पैसे जुगाड़ करती है, ठीक है, उनको पैसे जुगाड़ किए और फिर उन पैसों को क्या करती है, वो लोकोमोटिव्स है, फिर ये जो मालगाड़ियां होती है, कोचेस जो आप ट्रेन में आप जो सफर करते हैं, general class, A, AC two tier, three tier, कुछ भी हो, वो सब वो वहां पर लीज में देती है। किसको देती है? रेलवेज को वो लीज में देती है। ये सब चीज को उन्होंने लोन पर लिया और फिर लीज पे दे दिया रेलवे को, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अब चौथा पॉइंट में ध्यान दीजिए, रेंटल उनको रेलवे से मिलता रहता है, मतलब उन्होंने रेलवे को तो दे दिया और रेलवे 30 साल तक उनको रेंट पे करता रहेगा। मतलब आप समझ लीजिए आज एक ट्रेन में जा रहे हैं, अब तो चलिए कोरोना में बहुत कम ट्रेन में सफर हो रहा होगा, लेकिन समझ लीजिए एक sleeper class, third tier, two tier, general, कहीं पर भी आप जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आईआरएफसी जुड़ा ही हुआ है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। रेंटल पेमेंट मिलता रहता है। और ये मैं प्रिडिक्टेबल क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अगले 30 साल तक वो रेंट देता रहेगा रेलवे और उसके बाद वो रेलवे की संपत्ति हो जाएगी, तो इसको समझना है। और 15 साल सेकेंडरी पीरियड है। तो आज हम कोई भी रेलवे का आज अगर कोई वैगन बनी है तो 20-30 साल की आप यहां पर आईआरएफसी अगर वहां इन्वॉल्व है तो एक तरीके से कैश फ्लो आप देख सकते हैं। तो पहली चीज रही स्टेबल बिजनेस है, प्रिडिक्टेबल बिजनेस है। और फिर चलिए, जो पेमेंट तो अब आईआरएफसी को रेलवे ने दे दिया, उसके बाद क्या करेगा आईआरएफसी, जो भी बॉन्ड रेस किया बॉन्ड होल्डर्स को पैसा दे देगा। तो इसको हमने समझ लिया दोस्तों। अब आगे बिजनेस पर समझते हैं। गवर्नमेंट की ओनरशिप है तो एक मजबूती देती है बिजनेस को, क्योंकि यहां पर बिल्कुल गवर्नमेंट जो है वो इन्वॉल्व है। अब रेलवे को बजट से कुछ पैसा मिलता है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज को, लेकिन बजट के बाहर भी उनके खर्चे हैं, ये सब फ्रीट लेना, मालगाड़ियां लेना, तो वो सब जो पैसा है वो सब कहां से मिलेगा, तो वो उसके लिए आईआरएफसी पैसा जुटाती है। क्रेडिट रिस्क कम है, बिल्कुल एनपीए जीरो है, मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। आईपीओ रिसेंटली आया है 3000 करोड़ का। स्ट्रॉन्ग क्रेडिट प्रोफाइल, जो भारत की जो सवरन रेटिंग होती है उसके बराबर की इसकी रेटिंग है। और ज्यादा क्लैरिटी के लिए मैं वेट करूंगा क्वार्टर फोर के रिजल्ट का, बहुत ही जल्दी आएंगे, अभी तक डेट्स नहीं आई है, तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आएंगे तो हमको और ज्यादा बिजनेस के बारे में किस हिसाब से ग्रोथ हुआ है वो हमको क्वार्टर फोर के रिजल्ट के साथ समझ में आएगा दोस्तों। आगे देखते हैं इंपॉर्टेंस, ये बहुत जरूरी है एज ए शेयर होल्डर। अभी बहुत सारे प्रश्न आते हैं, 25 का 23 हो गया, 24 हो गया, 22 हो गया, लेकिन आप बिजनेस को देखिए, अगर 1 लाख करोड़ रुपए, ये अगर नहीं है, ये असली के ही डेटा है, 1 लाख करोड़ रुपए एक्स्ट्रा बजट रिसोर्सेस से आईआरएफसी को यहां पर बोरो, यहां पर रेलवे को जरूरत है, तो आईआरएफसी की भूमिका है 65%, मतलब ये 65, ये रेटिंग एजेंसीज ने कहा है दोस्तों, 65% पैसे आईआरएफसी के थ्रू में रेज होंगे। एनपीए जीरो है। अब एनपीए क्यों जीरो है ये भी समझना जरूरी है, क्योंकि आईआरएफसी का जो मेन ग्राहक जो है वो रेलवेज है। आज मुझे कोई लोन चाहिए या आपको कोई बिजनेस लोन चाहिए या किसी कॉर्पोरेट को बड़ी सी कॉर्पोरेट लोन चाहिए तो आईआरएफसी के पास नहीं जाएगा, किसी बैंक के पास जाएगा। तो इसीलिए यहां पर रेलवे ही काउंटर पार्टी है और यही रिस्क भी है क्योंकि सब कुछ रेलवे पर डिपेंडेंट है कि रेलवे का कुछ गड़बड़ ना करे, और ऐसा उम्मीद भी नहीं है कि रेलवे करेगा क्योंकि गवर्नमेंट की जो रेटिंग होती है सबसे स्ट्रांग होती है, क्वासी सवरन रेटिंग है, लो कॉस्ट, तो चूंकि गवर्नमेंट के अल-, बिल्कुल रेटिंग इनकी गवर्नमेंट के बराबर है, जो मैं थोड़ी देर में बात करूंगा, तो इनको जो पैसे जो मिलने के होते हैं टैक्स फ्री टैक्सेबल बॉन्ड, तो चूंकि यहां पर सेफ्टी है तो यहां पर कम पैसों में, क्या ब्याज दर में भी इनको पैसे मिल जाते हैं। कहां से पैसे रेज करती है? टैक्स फ्री या टैक्सेबल बॉन्ड्स जो हमने डिस्कस किया था। उसके अलावा भी दूसरी चीजें हैं। अब देखिए ये बहुत जरूरी है समझना। देखिए लॉन्ग टर्म की rating CRISIL triple A, ICRA triple A, CARE triple A, triple A की रेटिंग है। शॉर्ट टर्म की double A one, A one plus, A one plus, A one plus. अब ये सब जो रेटिंग्स है दोस्तों, ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट नहीं, ये भारत जो गवर्नमेंट की जो रेटिंग है, सवरन रेटिंग जिसे कहा जाता है, एसओवी कहा जाता है, उसके बराबर है। अब ऐसी रेटिंग में क्या होता है, रिटर्न ज्यादा नहीं मिलता है, लेकिन आपको सेफ्टी बिल्कुल high, highest level of safety होती है। तो इसीलिए कभी भी टैक्स फ्री बॉन्ड आते हैं आईआरएफसी के तो बहुत ज्यादा रिटर्न नहीं होते हैं, लेकिन कोई कॉर्पोरेट बॉन्ड आए कोई तो उसकी रेटिंग हो सकती है बी हो या फिर ए हो, तो फिर 9% 10% भी आपको दे सकते हैं, लेकिन आप रिस्क वहां ज्यादा ले रहे हैं, यहाँ आप रिस्क ज्यादा नहीं ले रहे हैं, तो इसको आपको समझना है। शॉर्ट टर्म लोन्स है, फिर इनको मैक्सिमम टैक्सेबल बॉन्ड्स है और फिर रूपी टर्म लोन है, वहां से इनको पैसा मिल रहा है दोस्तों, तो इसको आपको समझना है। अब देखिए एयूएम आप देख सकते हैं मिलियंस में 26%, ये 27% इनफैक्ट फाइनेंशियल ईयर 18 से 20 में ये एयूएम इनका आईआरएफसी का बढ़ा है, नेटवर्थ इंक्रीज है, एनपीए ऑलमोस्ट निल है, रिटर्न ऑन इक्विटी 9% की है जो कि स्ट्रांग है, टैक्स लायबिलिटी कुछ नहीं है। हाँ, अगर कोई कंसर्न है बिजनेस में वो है नेट इंटरेस्ट मार्जिन। दोस्तों अगर मैं अभी कोई बैंक, चूंकि अब सब एनबीएफसी बैंक की बात कर रहे हैं, कोई बैंक की बात करता, समझ लीजिए HDFC bank, Kotak bank, Kotak Mahindra bank या फिर आईसीआईसीआई बैंक, उनका मार्जिन जो रहते हैं साढ़े तीन, चार, साढ़े चार परसेंट के आसपास रहते हैं। माइक्रो फाइनेंस में जैसे बंधन बैंक है, आठ परसेंट के आसपास उसका, अभी तो कम हो गया है, तो उसके आसपास उसका मार्जिन रहता है। एनबीएफसी का भी हाई मार्जिन रहता है, पांच परसेंट, छह परसेंट, अलग अलग एनबीएफसी का। लेकिन यहां पर चूंकि स्टेबिलिटी है तो मार्जिन ज्यादा नहीं है, एक परसेंट का ही मार्जिन है। मतलब टैक्स जो भी बॉन्ड्स है आपसे पैसे उन्होंने रेज किए और फिर जो भी है रेलवेज को जो भी है लीज के तौर पर जो भी उनको पैसे मिलने के हैं, तो बहुत बड़ा मार्जिन उनको नहीं मिलता है। इसको आपको ध्यान में रखना है। रेटिंग ट्रिपल ए की है जो कि स्ट्रॉन्गेस्ट है। तो इससे हमको क्या चीज समझ में आ रही है दोस्तों कि एक स्टेबल कंपनी आप ढूंढ रहे हैं तो आईआरएफसी है दोस्तों। अब देखिए, कोई भी मालगाड़ी है जो फ्रीट वैगन्स कहा जाता है, सौ में से अस्सी परसेंट का जहां पर रोलिंग स्टॉक जिन्हें कहा जाता है, अस्सी परसेंट यहां पर आईआरएफसी के द्वारा पेमेंट किया गया है, या फिर मैं कहूं लीज जो है आईआरएफसी ने दी है। पैसेंजर कोचेस पिचासी परसेंट, लोकोमोटिव पिचासी परसेंट। तो आप देख सकते हैं रेलवे पर एक बहुत बड़ी भूमिका है। रेलवे के पास तो उतने पैसे नहीं होते, तो कौन रेज करके देता है पैसा? आईआरएफसी। और फिर लीज में रेलवे उनको पैसा देती रहती है तीन सालों तक, तीस सालों तक दोस्तों। तो एक स्टेबल बिजनेस, एक डिविडेंड पेइंग बिजनेस के बारे में अगर आप देख रहे हैं तो आईआरएफसी है। और बहुत जगह में मैं देखता रहता हूं बेकार के टारगेट आते रहते हैं, सौ रुपया हो जाएगा, डेढ़ सौ रुपया हो जाएगा। दोस्तों तीस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, अगर ये सौ रुपया अगर हो जाता है तो इसका मार्केट कैप लगभग एक लाख बीस हजार करोड़ होगा। तो ये एनटीपीसी कोल इंडिया से भी बड़ा मार्केट कैप हो जाएगा, टॉप की बीस तीस कंपनियों में हो जाएगी। मैं ऐसा नहीं कह सकता, कह, कहता कि भविष्य में नहीं होगा, होगा ही। मार्केट अगर बुल मार्केट है, कुछ एक्सुबरेंस आ गया तो हो ही सकता है। बट मैं पर्सनली इसे एक एज ए स्टेबल स्टॉक ढूंढता हूं। क्वार्टर फोर के जब रिजल्ट आएंगे और क्लैरिटी आएगी, अगर रिजल्ट में कुछ अच्छा यहाँ पर रहा, क्योंकि ये कोविड का अगर इंपैक्ट ज्यादा नहीं रहा इनके बिजनेसेस पर, तो और ज्यादा यहाँ पर हमको पॉजिटिव चीजें देखने को मिल सकती है, जो कि हमको क्वार्टर फोर के रिजल्ट में ही पता चलेगा। डेट्स नहीं आएगी, डेट्स आएगी तो हम आपको और डिटेल में बता सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है आपको बिजनेस मॉडल समझ में आया होगा, स्टॉक के बारे में समझ में आया होगा, स्टॉक क्यों नहीं बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, ये सब तो मार्केट डिमांड सप्लाई पर है दोस्तों। तो उस चीज पर हम बाद में जाएंगे जब क्वार्टर फोर के रिजल्ट आएंगे। उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।